एलियंस के रहस्य से पर्दा उठाते उठाते एक दूसरा रहस्य वैज्ञानिकों के सामने आ गया है। दरअसल अंतरिक्ष में उठी एक रहस्यमयी चमक ने वैज्ञानिकों को हैरत में डाल दिया है। इससे पहले खगोलविद पड़ोसी तारकीय ग्रहों से मिले संकेतों से एलियन की संभावना जताते थे। खगोलविदों को एलियन की तलाश पूरी होने की उम्मीद इसी रहस्यमयी चमक से और भी ज्यादा बढ़ गई है। खगोलविदों के मुताबिक 31 मई को प्रॉक्सिमा सेंचुरी को इतना ज्यादा तेज चमकते हुए देखे जाने के बाद वहां पर एलियंस होने की संभावनाएं और भी ज्यादा बढ़ गई हैं। इतनी तेज रोशनी के कारण वहां पर जीवन की संभावना जरूर हो सकती है, क्योंकि यह रोशनी कोई प्राकृतिक रोशनी नहीं थी, यानी यह रोशनी किसी चीज या किसी यंत्र से निकली हुई रोशनी प्रतीत होती है जो कि बिल्कुल भी प्राकृतिक नहीं है। हालांकि यह संभव है कि शायद हम वहां पर इस विकिरण प्रतिरोधी जीवन के संकेत भी तलाश सकेंगे। खगोलविदों के मुताबिक ये रहस्यमयी सिग्नल्स पृथ्वी से 11 लाइट ईयर्स दूरी पर स्थित एक लाल तारे रॉस 128 से आ रहे थे। इसकी चमक सूरज के मुकाबले 2800 गुना कम थी और इस पर अब तक किसी इंसानी जीवन या कहें कि परग्रही जीवन के होने का दावा नहीं किया गया है। अंतरिक्ष से आया यह रहस्यमयी सिग्नल ऐसा था जिसे वैज्ञानिकों ने पहले आज तक नहीं रिकॉर्ड किया। इसकी फ्रीक्वेंसी भी लगभग उतनी ही थी जितनी कि हमारी आम सैटेलाइटों से निकलने वाली रेडियो फ्रीक्वेंसीज की होती हैं, यानी वो फ्रीक्वेंसी जो आमतौर पर आर्टिफिशियल हैं, जो मानव द्वारा बनाई गई हैं, ना कि जो प्राकृतिक द्वारा या इस खगोल पिंड में अंतरिक्ष में हमें देखने को मिलती हैं। सामान्यतः तारकीय ग्रहों में चमक देखी ही जाती है, लेकिन प्रॉक्सिमा सेंचुरी में करीबन 1800 सेकंड तक इतनी तेजी से चमक देखी गई। यदि प्रॉक्सिमा सेंचुरी जितनी चमक कभी हमारे सूरज से निकली तो पृथ्वी पर हमारी पावर ग्रिड्स और बिजली व्यवस्थाओं को एकदम से खत्म कर सकती है। यहां तक कि इसका प्रभाव अंतरिक्ष यात्रियों पर भी पड़ सकता है, जिसका मतलब यह बिल्कुल भी प्राकृतिक तौर पर निकली हुई कोई भी चमक, ऊर्जा या फ्रीक्वेंसी नहीं थी, बल्कि कोई परग्रही जीव के द्वारा किया हुआ कोई एक्सपेरिमेंट या कोई यंत्र था।
मई में एक अजीब संकेत के मिलने के बाद अब पूरी दुनिया के वैज्ञानिक इसका करीब से करीब अध्ययन करने में जुट गए हैं। उन्होंने अपने विशेषज्ञों से सलाह भी मांगी है और इसके रहस्य से पर्दा उठाने की कोशिश में वह करीबन पिछले 4 महीनों से लगे हुए हैं। वैज्ञानिकों की माने तो अंतरिक्ष में कई तरीके की घटनाएं होती रहती हैं जिन्हें मनुष्य आज तक नहीं समझ पाया है, परंतु इतना वह जरूर समझ चुका है कि वह चीजें मानवीय नहीं बल्कि प्राकृतिक होती हैं। लेकिन वह क्यों होती हैं मनुष्य ये अभी इतना नहीं जान पाया है। लेकिन प्रॉक्सिमा सेंचुरी के पास से आती हुई यह रोशनी और उससे निकलता हुआ यह सिग्नल जो बिल्कुल भी प्राकृतिक नहीं है, मनुष्य इसको आराम से समझ चुका है। अब बस इंतजार है तो इसके रहस्य से पर्दा उठने का कि यह प्राकृतिक तरंग तो नहीं थी, लेकिन अगर यह तरंग निकली और यह चमक निकली है तो किस चीज के द्वारा निकली है? क्या वह कोई जीव था जो वहां पे कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा था जो नाकाम हो गया, या फिर वहां के जीव इतने ज्यादा शक्तिशाली हैं कि वहां पर एक्सपेरिमेंट और वहां की चीजों का विस्तार करने में वह मानव को भी हजारों साल पीछे छोड़ चुके हैं और वह उस ग्रह की ऊर्जा पे पूरी तरीके से निर्भर हैं और उस ग्रह की ऊर्जा निकाल के उसको इस्तेमाल करने में भी सक्षम हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या वाकई वहां पर एलियंस या कहें कि दूसरी दुनिया के प्राणी हो सकते हैं, या फिर यह कुछ और था? लेकिन दोस्तों, यह जो भी है वो प्राकृतिक और खगोल अंतरिक्ष में होने वाले पिंडों से निकली हुई कोई तरंग या कोई चमक तो बिल्कुल भी नहीं थी, यानी यह कोई आर्टिफिशियल चीज थी। या तो वहां पर कोई प्लेन क्रैश हुआ एलियंस का, या फिर हुआ है कोई ऐसा धमाका जिसका मनुष्य अभी कुछ भी पता नहीं लगा पाया है। आपका इसके बारे में जो भी विचार है कृपया कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप के द्वारा भी शेयर जरूर करें। हम मिलेंगे आपको एक ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।